जिलमिल और उसकी फैमिली ने दिया पोपटलाल को धोखा और पोपटलाल को इतना गुसा नहीं आया जिलमिल पर जितना के सोसाइटी वालो और खास करके बबीता जी को आया जी हाँ दोस्तो जिलमिल की सचाई का पता लगने के बाद बबीता जी का गुसा फूटा जिलमिल पर और बबीता जी ने चिला कर कहा के तुमने हमारे साथ इतना बड़ा धोखा क्यों किया तुमने शादी जैसे पवित्र बंधन को मजाख बना के रख दिया अब दोस्तो जिस बबीता जी ने एकसाईटीड होकर सभी महीला मंडल को इकठा किया पौपटलाल के घर और सारी तयारियां की और सबसे ज़्यादा एकसाईटीड बबीता जी ही नजर आ रही थी पौपटलाल की शादी को लेकर और अचालक से जिलमिल का ये सच पता चला त कब से लेकिन तारिक मैता मेकर्स बिलकुल भी मूड में नहीं है पौपटलाल की शादी करवाने के लिए आप तो सिर्फ भगवान या तारिक मैता शो के मेकर्स ही बता सकते हैं कि कभी पूरी लाइफ में पौपटलाल की शादी होगी भी या नहीं तो दोस्तो आप बताओ किया कभी जब तक तारक मैता शो चल रहा है पोपट लाल की शादी हो पाएगी या नहीं इस बारे में आपको क्या लगता है आप अपने व्यूज नीचे कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें और बॉलिवुड टॉप को सब्सक्राइब करना ना भूले और बैल आइकन भी प्रेस कर दे तक कि आप आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन समय समय पर पाते रहें